Hello Friends, हमारे यूट्यूब चैनल के सभी दर्शकों को मेरा यानी डॉक्टर रघुवीर सिंह मौर्य का नमस्कार। दोस्तों, मैं आपके लिए लेकर आया हूँ Ras भर्ती परीक्षा से जुड़ी हुई बहुत महत्वपूर्ण अपडेट। आप देख सकते हैं पूरी न्यूज़ आपके सामने है। Ras की नई भर्ती करीब 900 पदों पर होगी। पदों की सही संख्या की जानकारी विज्ञापन जारी होने के बाद ही पता लग सकेगी। तो दोस्तों, जल्दी ही Ras की नई भर्ती आ रही है और लगभग 900 पद है इसमें, पद भी बहुत ज़्यादा हैं, 900 पोस्ट हैं इसके अंदर। लेकिन पदों की जो संख्या है कि कौन सी कैटेगरी के अंदर प्लस कौन से विभाग से रिलेटेड कितने पद होंगे, वो विज्ञापन जारी होने के बाद पता चलेगा। Ras के कितने पद होंगे, आरपीएस के कितने पद होंगे और अधीनस्थ सेवा के इसमें कितने पद होंगे, वो जो है विज्ञापन के बाद पता चलेगा। ठीक है, तो पूरी न्यूज़ देखिए आप, आपके सामने पूरी न्यूज़ है, ये देख सकते हैं आप। राजस्थान लोक सेवा आयोग को Ras की नई भर्ती की अभ्यर्थना प्राप्त हो गई है। 900 पदों पर भर्ती के लिए मिली अर्थना का आयोग द्वारा परीक्षण कराया जा रहा है। इसके बाद ही विज्ञापन जारी करने का फैसला करेगा। पदों की सही संख्या आयोग द्वारा जारी विज्ञापन के बाद ही क्लियर होगी। तो आयोग को अभ्यर्थना मिल गई है और आयोग इसका परीक्षण कर रहा है और जल्दी ही जो है भर्ती परीक्षा का विज्ञापन जारी कर देगा। बाकी Ras के कितने पद होंगे, आरपीएस के कितने होंगे और अधीनस्थ सेवा के कितने पद होंगे, वो जो है विज्ञापन जारी होने के बाद पता चल सकेगा। ठीक है, इसके बाद देख सकते हैं आप, कार्मिक विभाग से आयोग को Ras की अर्थना के 1200 से अधिक पेज मिले हैं। आयोग सभी अभी इस अर्थना का अध्ययन व परीक्षण कराएगा। इसके बाद यदि कोई कमी लगती है तो फिर कार्मिक विभाग से मार्गदर्शन मांगा जाएगा। इसके अध्ययन और परीक्षण के बाद ही आयोग विज्ञापन जारी करने को लेकर निर्णय करेगा। मोटे तौर पर पदों की संख्या 900 बताई जा रही है। आयोग के संयुक्त सचिव ने अर्थना मिलने की पुष्टि की है। ठीक है, इसके बाद देख सकते हैं आप, कुल पदों की कुछ पदों की बढ़ोतरी हुई है, यानी पहले की तुलना में पहले आरपीएस, आरपीएससी को अभ्यर्थना मिली थी, उसमें पद कम थे, लगभग 700 ही पोस्ट थी। फिर आरपीएससी ने उसको रिटर्न किया था कुछ संशोधन के लिए, उसके बाद में दोबारा उसको जो अभ्यर्थना मिली है उसके अंदर पदों की संख्या बढ़ा दी गई है। तो उससे रिलेटेड ये न्यूज़ देखिए। आयोग के आधिकारिक सूत्रों के मुताबिक आयोग को 2022 में Ras 2022 के नाम से अर्थना मिली थी। इसके परीक्षण के बाद मिली खामियों के निराकरण के लिए इसे वापस कार्मिक विभाग को भेजा गया था। पदों की संख्या में नई अर्थना में कुछ बढ़ोतरी हुई है। प्रारंभ में पदों की संख्या 700 से कम बताई जा रही थी, अब जो अर्थना आई है उसमें पदों की संख्या 900 बताई गई है। माना जा रहा है कि ये भर्ती 2022 और 2023 की संयुक्त भर्ती होगी। तो दो साल 2022 और 23 के अंदर वैकेंसी नहीं होने की वजह से पहले जो पद थे उनके अंदर करीब 200 पद बढ़ाए गए हैं और अब ये 900 पदों के लिए जो है विज्ञापन आरपीएससी के द्वारा जारी किया जाएगा। ये आप देख सकते हैं।
आपके सामने है। 2021 के बाद 2022 में आई थी अर्थना। देखिए, आयोग ने RAS 2021 का जुलाई 2021 को जारी किया था विज्ञापन। कुल 988 पदों पर भर्ती के लिए आवेदन प्रक्रिया शुरू की गई थी। इसमें तीन सौ तिरसठ पद राज्य व दो सौ छह सौ पच्चीस पद अधीनस्थ सेवा के थे। आयोग ने इन पदों के लिए प्रारंभिक और मुख्य परीक्षाओं के आयोजन करा लिए हैं, लेकिन अभी तक इंटरव्यू होना बाकी है। इंटरव्यू की तिथि आयोग ने अभी तक घोषित नहीं की है। तो दोस्तों, ये जो 2021 वाली RAS भर्ती परीक्षा थी उसकी बाकी जो प्रक्रियाएं वो पूरी हो चुकी हैं। प्री का रिजल्ट आ गया है, मेन का रिजल्ट आ गया है, लेकिन अभी इंटरव्यू जो है वो नहीं हुए हैं और इंटरव्यू होने के पश्चात जो है इसका फाइनल रिजल्ट जो है वो जारी किया जाएगा। तो इंटरव्यू की तिथि अभी तक घोषित नहीं की गई है, लेकिन RAS की नई जो भर्ती वैकेंसी है वो जल्दी ही आने वाली है। तो जो भी अभ्यर्थी RAS बनने का सपना देख रहे हैं वो तैयारी करें, जोरदार तैयारी करें और चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। लेटेस्ट अपडेट आप तक समय पे आएँ इसके लिए ये ज़रूरी है। वीडियो को लाइक ज़रूर करना और आप सभी जिस प्रकार से मेरा सपोर्ट कर रहे हैं उसके लिए आप सभी दोस्तों का मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।